हाई मैं हूँ जोया खान और आप मुझे देख रहे हैं वोजपुरी बाते पे पेख बहुत दंदार है कुछ अपनी किरदार के बारे में और बोजपुरी में पहली बार लेक्ट पर काम हो रहा है कि यह चाहिए देखे इसके पहले हमारे जो पोडूसर्स हाब है इन्होंने फिल्म बनाई थी मुकदर है ना और मुकदर बनाने के बाद इन्होंने तय किया कि अब यह बनाएंगे मुकदर का सिकंदर और मुकदर का सिकंदर के लिए जिस तरह का किरदार चाहिए था जिस तरह की स्क्रिप्ट चाहिए थी वो संतोष मिसरा जी ने रचा उन्होंने सुनाया और एक ऐसे किरदार के बारे में उन्होंने यह फिल्म बनाई जो रियल मे थे और उनके गाओं के आसपास के ही थे तो उनको काफी अच्छे से उनके बारे में पदा था तो उन्होंने ये फिल्म बनाने की सोची और मुझे मौका दिया इसमें काम करने का मुझे बहुत मज़ा आया ये फिल्म करके और मैं ये कह सकता हूं कि हम कहते तो हैं हर बार कि न कितना आपने इस बारे में आपको कितना पता था मुझे काफी पता इसलिए भी था क्योंकि 2007 2007 में जब संतोष मिश्रा मिले थे तब से लेके और 2018 तक उन्होंने कई बार उनके बारे में मुझे बताया उसी स्क्रिप्ट के बारे में में बताया पर संजोग ऐसा हो रहा था कि वह बन नहीं पा रहे थी फिल्म किसी ने हिम्मत नहीं दिखाई कि भोशपूरी में बायोतिक बनाएंगे पता नहीं कैसा रहेगा पर जब हमारे शमीम भाई वसीम भाई यह लोग सुने इस्टोरी को तो इनको भी उतना ही अच्छा किसी बायोपिक को बनाने में बहुत बड़ा आइंगोर होता है कि बहुत चैलंगी होता है क्योंकि नॉर्मली जो ऐसे नॉर्मल फिल्म होती है उसमें निरहुआ से काम चल जाता है कि चलो निरहुआ आगया अब नाचे गाएगा मारेगा पीटेगा यह इससे हो जाएगा पर जब कोई बायोपिक करनी होती है तो अब वो किरदार निभाना है जो रियल में था कोई है तो फिर वो निरहुआ को छोड़ना पड़ेगा अब यह एक अलग किरदार को जीना है तो उसमें काफी मुझे लगता है मेहनत करनी पड़ती है मैंने कोशिश किया है बाकि कि ने किने ने की हैका मैंने काफी प्रयास किया जब भी होता था मैं उनके बारे में जाननी की कोशिश करता था शंचोष भी टमी यह सेयल मिंफ़ना है उनके मैं यह और फिर मैंने कोशिश किया किस्केशार को जिंग ब्रशेजर बश्य तरो कि इस सोष़ को लुटBERG के यह मुझे लगता है कि सबसे बड़ा सस्पेंस है और यह तभी खुलेगा जब फिल्म रिलीज होगी क्योंकि उसके बारे में अभी जैसा कि संतोष जी भी चाहते हैं हमारे डिरेक्टर जी कि अभी ना बताया जाए जिए फिल्म देखें तो लोग बताए कि यह किस किरदार के ब सबस्क्राइब करते हैं कि अपने सेट में सारे आर्टिस्टों को कि हम लोग बहुत असानी से काम करते हैं और यह जैसे लव इंट्रेस्ट तो मैं प्ले करती हूं हर फिल्म में और वह हमेशा बहुत एक्साइटिंग होता है लेकिन इसमें अच्छली वें दिस बेस्ट अन इनको प्ले कर रही हूं सो उनके बाडी लांग्विज को उतारना वो जैसे बात करती थी वो जानके उस तरह से बात करना उस तरह से रहना लिट्रिली जितने दिन तक शूटिंग चलती है मुझे उनी को बन के रहना पड़ रहा था तो I think that was very I won't say challenging, बहुत exciting था मेरे लिए विकर्ज हमेशा चाहते हैं कि कुछ ना कुछ अलग करें और इस फिल्म में वो करने का मौका मिला तो मैं बहुत grateful हूँ वसीम जी को, Santosh Mishra जी को, हमेशा मुझे पर इतना trust दिखाते है Santosh जी, and I'm grateful to my eco-actors also, Shamim जी, Dinesh जी, हम लोग ने बहुत अच्छी बढ़ियां फिल् जी, जातके कोश्टर से कुछ-कुछ ऐसे लगता है, यह वही दबंगी टाइप का और बहुत पावर्फल क्यारेक्टर लग रहा है, कुछ जी, जी, देखिए, और मैं ऐसा मानता हूँ, कि जितने भी बड़े लोग हुए हैं, जितने भी ऐसे नामी लोग हुए हैं, जिनो उन्होंने अपने जीवन में कोई बड़ा डिसीजन लिया है, और उन्होंने प्रूफ किया है, कि अगर हम सीधे हैं, तो हमें छेड़ो मत, क्योंकि अगर हम टेड़े हो गए, तो फिर किसी के बाप के नहीं हैं, तो इस तरह का किरदार उनका था, कि वो बहुत सीधे इंजिनेरिंग कर रहे हैं, और अचानक उनको जब उनके परिवार पे बात आई, उनके उपर बात आई, गाव समाज पे बात आई, तो उन्होंने ऐसा रूप पकड़ा, कि पूरे हिंदूस्तान को इलागे रख दिया था, जब आप फिल्म देखेंगे, तो आप खुद भ कि जब फिल्म रिलीज हो, लोग देखें, तो उनको पता चलेगी, अच्छा ठीक है, इनके बारे में ये फिल्म बनी है, अब बायोपिक बना रहे हैं कि, कैसे आपने सुझा कितने वक्त से जैसे इसे बताया था, कि आप काफी जिकर कर रहे हैं, पहली बार एटेम कर रहे तो जब कहानी सुनते ही, हम दोनों भाई बैटे थे, तो पहला चेहरा जो नजर आया, वो सबसे पहले दिनेश जी का आया, कि ये करदार को दिनेश जी से बहतर भोजबरी में कोई नहीं कर सकता, और ये आप देखो के भी टेलर देखके चंद मिनट में आपको मालूम पर जाएगा, कि इदिनेश जी ने वाकई में काम बहुत जबर्दस किया है, और जैसा आपने भी सवाल गिया था उनसे कि आपको कितनी महनत करनी पर है, तो मुझे लगता कि उन्होंने जो 10-12 साल बताए हैं, तो उन्होंने बहुत महनत किये उस पर, और उस पर वो खरे हुतर में कुछ जो हमारे पारंपरिक गीतों में जिस तरह का ब्याख्यान रहता है, किसी किरदार को बताने के लिए, किसी स्टोरी को बताने के लिए, इस तरह का म्यूजिक भी इसमें रखा गया है, गाना रखा गया है, जो कि पूरी स्टोरी की गंभीरता को बताएगा, कि इस तो मुझे बहुत अच्छा लगा और मैं इसा मानता हूं कि मेरे दर्शकों को भी बहुत पसंद आएगा अबरब वाली मुजिक के आप से भिजानाज की हिरोई डेफिनेट लेकिन इस फिल्म में सच दिने जी सच में यह बात जो बोल रहे हैं जो हमारी पार्म पर दुने हैं आप किसी शादी बिया में सुन लीजिए किसी कहीं पर भी सुन लीजिए आप उससे अट्रैक्ट हो जाएंगे और उन दुनों को हमारे मुजिक डिरेक्टर बहुत इस फिल्म में अच्छे से पिरोई हैं तो इस फिल्म में मेरे वो गाने ज्यादा फेवरेट हो चुक है र मेरे रोम रोम में बसते हैं वो क्योंकि मैं उनको इतना अपने जीवन में फॉलो करता हूं बच्पन से फॉलो करता आया हूं और मेरे लिए मैं कहता भी हूं जब मैं उनके साथ काम किया तो भी मैंने उनसे कहा था कि आप मेरे लिए भगवान जैसे हैं मैं जब आप सामने कुछ लेना देना नहीं है की स्टोरी है उससे उससे कुछ लेना देना नहीं है सिर्फ टाइटिल संजोग से मैच करता है बागी कहानी से कुछ लेना देना है दिने जी आप वीजेपी के सदस्य होने के नाते क्या कहूंगा उससे भी ज्यादा एक हिंदुस्तान का नागरिक होने के कहूंगा कि हर व्यक्ति को समर्थन करने का जितना हक है उतना ही उसको अधिकार विरोध करने का भी है पर किसी भी चीज का समर्थन और विरोध आप उसके बारे में जान के करें कि जो कानून आया है वो कानून क्या किसी का अधिकार छीनने के लिए आया है या किसी को अधिका देने के लिए आया है तो मुझे लगता है कि यह जो कानून आया है वो जो लोग ऐसे हैं जो प्रतारित हुए और इस देश की नागरिक्ता लेना चाहते हैं तो उन्हें यह नागरिक्ता देने के लिए कानून बना है ना कि इस देश के किसी भी धर्म किसी भी जाती या किसी भी व्यक्ति की नागरिक्ता छिनने के लिए नहीं हुआ है तो मुझे लगता है कि विरोद करिए समर्थन करिए पर उसके बारे में जान लीजिए आप वहाओं से दूर रहिए मैं तो यहीं कहना चाहूं कहीं न कहीं उस समय चाहता भी था कि इस देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी जी बने तो मैं उतर गया आगे समय क्या होगा अब उसके बारे में अभी से मैं नहीं कह सकता जिस तरह के जगन्य अपराद के लिए किसी भी दोसी को सजा दी जाती है उन निश्चित रूप से होना ही चाहिए और देर भी नहीं होनी चाहिए मुझे लगता है कि जब भी कोई अपराद होता है तो अपरादी को जितनी जल्दी सजा मिले उतना ही समाज के लिए कि अभी भी कुछ गलत करने से सता सो भार सोच है कि में चाहता हूं मनुष टिवारी जी क्या चाहते हैं वोदी क्लेज चाहते हैं आप उस पर बिल्कुल मत जाएए कि है इस देश की जनता क्या चाहति Olay तो दिल्ली की जनता जो चाहेगी होई और यह तो तो एसे गुनागारों को तो फास्ट्राक कोट में सबसे पहले सबसे जल्दी सजा होनी चाहिए और इन फाक्ट जब उनको फांसी लग रही हो ना तो उसका लाइब टेलिकास्ट होना चाहिए ताकि ऐसी डariלק आफ काम करने से पहले घर किसी कि रूख आप क्योंकि वो देखे हो कि इसका नतीजा क्या होगा तो मेरा मानना या है कि से भी एक लोग को सरे आम ठासी होनी चाहिए तो आर भा शाय पे सबसipse होनी चाहिए ug ठाविम और उस अच्या को लग कम करने से पहले उख